नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Malviya Academy के इस ऑनलाइन लर्निंग प्लेटफॉर्म पे। बच्चों, दिल्ली यूनिवर्सिटी के CSAS portal पे फेज टू का जो प्रोसेस है वो शुरू हो चुका है, जहां पर आप अपने कॉलेज और प्रोग्राम का प्रेफरेंस भर सकेंगे। कैसे इस प्रेफरेंस को भरना है, किन बातों पर आपको ध्यान देना है, आज इस वीडियो में इसी टॉपिक पे आपसे बात करने वाला हूं। लेकिन इससे पहले मैं एक चीज कह दूंगा कि प्रेफरेंस आप तभी भरो जब आपको सारी चीजें कोर्स वाइज क्लियर कर दी जाएं। अभी इस वीडियो के बाद इस वीडियो में एक जनरल बात करूंगा, मैं सभी कोर्सेज को लेकर बात कर रहा हूं। इस वीडियो में मैं आपको एक जनरल आइडिया देने वाला हूं कि प्रेफरेंस का मतलब क्या है और प्रेफरेंसेस को हमको भरना क्या है और किस आधार पे हमको प्रेफरेंस भरने के लिए सोचना है। इसके बाद वाले वीडियोस में हम आपको कोर्स वाइज बात करेंगे, जिसमें हम बताएंगे कि अगर आप साइंस बैकग्राउंड के हो तो आपको कैसे फॉर्म भरना है, आर्ट्स बैकग्राउंड को तो कैसे भरना है। मैं हम लोग वहां पर आपको एक दे भी देंगे कि अगर आप इस तरीके से सोच रहे हैं तो आपका प्रेफरेंस ऑर्डर ऐसा होना चाहिए। एक आइडिया हम दे देंगे, बाकी उसमें आप अपने हिसाब से फेरबदल कर लेंगे। लेकिन वो फेरबदल करने के क्या-क्या पैरामीटर्स होंगे वो हम आपको डिफाइन करके देंगे। तो पूरी बातों को समझने के बाद ही प्रेफरेंस को भरें, जल्दबाजी ना करें। ऐसा नहीं कि आप पहले प्रेफरेंस भर दोगे तो आपको वो प्रियोरिटी देंगे, ऐसा कुछ नहीं है। दस अक्टूबर तक प्रेफरेंस भरना है तो आराम से भरेंगे, लेकिन सारी बातों को समझते हुए तभी भरेंगे। क्या करना है पहले कुछ जनरल बातों को समझिए। सबसे पहली चीज, कुछ मत करिएगा, आके सबसे पहले लॉग इन कर लीजिएगा, ठीक है। अपने CSAS portal पे लॉग इन करेंगे तो आपका अगर पहला प्रोसेस कंप्लीट है तो दूसरा प्रोसेस यहां पर आपको दिखाई देगा। अब यहां पर आने के बाद आपके सामने सबसे पहला जो काम होता है वो यहां पर क्या करना है, आपको मैपिंग करनी है। मैपिंग करने में क्या होगा कि आपने जो CUET में पेपर दिया है उसको अपने बोर्ड के पेपर के साथ मैप कराइए, क्योंकि सीधी सी बात है, इन्होंने कहा था कि जो आपने CUET में पेपर दिया है वो हमारे लिए वैलिड तभी है अगर उसको आपने क्लास ट्वेल्थ में पढ़ा है, तो वही मैप करना है। अब जैसे इन्होंने कहा CUET टेस्ट पेपर में इंग्लिश था, आपके बोर्ड में कौन सा पेपर था, तो हमने बता दिया हमने इंग्लिश स्कोर दिया था। हमने CUET में अकाउंटेंसी दिया है, हमारे ट्वेल्थ में भी अकाउंटेंसी था। हमने बिजनेस स्टडीज दिया था, हमारे इस ट्वेल्थ में भी बिजनेस स्टडीज है। हमने इकोनॉमिक्स CUET में दिया था, हमारे ट्वेल्थ में भी यहाँ पर इकोनॉमिक्स था। इसके बाद यहाँ पे दो टिक कर दीजिए, नहीं है तो मत भरिएगा, नहीं सोचेंगे कि हम मैप करा देंगे मेरा काम हो जाएगा, ऐसा नहीं होगा, ठीक है। अब इसके बाद यहाँ यहाँ पे save and save and proceed करेंगे। अब यहां पर देखिए सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज, सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज, अब यहां पर वो क्या दिखाएगा कि आपका स्कोर कार्ड दिखा देगा, जो आपका CUET का स्कोर कार्ड है वो दिखाएगा। फिर यहां पर इसने क्या किया है कि आप जिस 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 प्रोग्राम में एलिजिबल हैं उन सारे प्रोग्राम्स की लिस्ट बना दिया है। जैसे जैसे ये कैंडिडेट जो है वो बीए ऑनर्स अप्लाइड साइकोलॉजी के लिए एलिजिबल है, तो यहाँ पर दिखा देगा कि आपके कौन-कौन से मार्क्स जोड़े गए हैं। एक लैंग्वेज और तीन डोमेन जोड़ा गया और मार्क्स इतना आ रहा है, बगल में एलिजिबिलिटी लिखी गई है, ठीक है। तो इसी तरीके से और जिस जिसमें आप एलिजिबल नहीं होगे, जैसे अब यहाँ पर देखो, यहाँ पर minimum eligibility conditions not satisfied, मतलब आप बीए ऑनर्स इकोनॉमिक्स नहीं कर सकते हैं। उसका रीजन क्या होगा? उसका रीजन ये होगा क्योंकि यहाँ पर आपका मैथमेटिक्स होना चाहिए एज अ डोमेन, इनके पास मैथमेटिक्स एज अ डोमेन नहीं था। तो जिस जिसमें आप एलिजिबल नहीं है वो यहाँ पे लिख देगा। तो कि जिस जिसमें आप एलिजिबल हैं उसी के लिए आप यहाँ पर प्रेफरेंसेस भरेंगे अपने। अच्छा, एक बात मैं यहाँ पे और एक चीज मैं यहाँ पे आपको क्लियर कर दूं, देखो एक बात बहुत सीधी सी समझ लीजिए यहाँ पे कि अगर हम बात करेंगे किसी कॉमर्स बैकग्राउंड के बच्चे की, तो कॉमर्स वाला जो बच्चा होगा वो दो में एलिजिबल होगा, एक तो बीकॉम प्रोग्राम में तो होगा ही होगा, और साथ ही साथ ये बीए के काफी सारे प्रोग्राम्स में एलिजिबल हो जाएगा। सारे नहीं लेकिन काफी सारे। क्यों? क्योंकि भैया देखो बीए में मैक्सिमम जो कोर्सेज हैं उनकी जो एलिजिबिलिटी थी वो ये थी कि एक, एक लैंग्वेज और तीन डोमेन, एक लैंग्वेज तीन डोमेन थी। तो सीधी सी बात है कि ये तो तीन डोमेन ये भी ब-, ये भी बच्चा पढ़ता है और एक लैंग्वेज भी इसने एग्जाम दिया, तो एक लैंग्वेज तीन डोमेन दिया है तो एलिजिबल होगा। हाँ, कुछ कुछ प्रोग्राम है जैसे बी ऑनर्स इकोनॉमिक्स था तो वहां पे है कि एक डोमेन आपका मैथ्स होना ही चाहिए। ऐसे कुछ कुछ कोर्सेज जहाँ पे हिंदी कंपलसरी है तो हिंदी नहीं आपने दिया तो आप एलिजिबल नहीं होगे, लेकिन मैक्सिमम कोर्सेज में आप एलिजिबल हो जाओगे। पहली चीज। ऐसे ही अगर साइंस बैकग्राउंड का बच्चा होगा तो साइंस वाला भी बीए में एलिजिबल हो जाएगा और ये एलिजिबल हो जाएगा आपके बीकॉम में भी एलिजिबल हो जाएगा। ये बीकॉम में भी इनके चांसेस बनेंगे, मतलब साइंस वाला कॉमर्स की तरफ भी जा सकता है और बीएससी में तो है ही। अब कहोगे सर बीकॉम में कैसे? बीकॉम में कॉम्बिनेशन ऐसे बन रहा है कि एक लैंग्वेज, डोमेन में मैथ्स और फिर आपके दो डोमेन और होने चाहिए। तो अगर साइंस का बच्चा एक लैंग्वेज और फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ उसने अटेम्प्ट किया है तो वो आराम से यहां पर बीकॉम में एलिजिबल है। तो बीएससी वाला छात्र, साइंस वाला, बीए में भी, बीकॉम में भी और बीएससी में भी हो सकता है, ठीक है। मैं ये कह रहा हूं कुछ कुछ कोर्सेज छूट जाएंगे जहां पर स्पेशली डिमांड कर दिया है कि ये होना ही चाहिए। जैसे अब बीए ऑनर्स इकोनॉमिक्स है तो साइंस वाला बीए ऑनर्स इकोनॉमिक्स में भी एलिजिबल होगा। क्यों? क्योंकि मैथ्स चाहिए एज अ डोमेन, तो अगर डोम अगर मैथ्स है आपके पास होगा ही, आप बीएससी के हो तो, ठीक है, तो फिर वहां पे वो एलिजिबल हो जाएगा। तो वही मैं कह रहा हूं कि साइंस वाले तीनों में हो सकते हैं, कॉमर्स वाले दो में हो सकते हैं, लेकिन बीए वाले जो होंगे वो सिर्फ बीए में ही जा पाएंगे, ना वो बीकॉम में जा पाएंगे और ना ही वो बीएससी में जा पाएंगे, ठीक है। तो ये था आपके लिए यहां पे पहली बात, ठीक। तो इस तरीके से इन्होंने यहां पर एलिजिबिलिटी को दिया हुआ है, ठीक है। अब इनके आप जब एलिजिबिलिटी को पढ़ लोगे एक बार, आप कहां कहां एलिजिबल हो, अब इनके आप प्रेफरेंस सिलेक्शन में जा सकेंगे। अब प्रेफरेंस में एक बात यहां पे बहुत अच्छे से समझिएगा। सबसे पहले यहां पर दे रहा है अवेलेबल प्रेफरेंसेस, मतलब यह है कि आप जहां जहां पर एलिजिबल हैं आप बीए के सारे प्रोग्राम एलिजिबल हैं तो वो, प्लस आप मान लीजिए कि आप बीकॉम में तो एलिजिबल हैं ही, तो बीकॉम के सारे प्रोग्राम, वो सारे प्रोग्राम यहां पर आपके सामने लिस्टेड हैं जहां जहां आप एलिजिबल हैं। तो आपको ये नहीं सोचना है कि हम यहां एलिजिबल हैं या नहीं है, ये आपको नहीं सोचना है। यहां पर ये जितनी लिस्ट दिख रही है आप सब में एलिजिबल हैं। अब यहां पर आपको अपना प्रेफरेंस जो है वो सेट करना है। अब इन्होंने बहुत बढ़िया काम किया, यहाँ पे फिल्टर का ऑप्शन भी दे दिया है। आप प्रोग्राम वाइज या कॉलेज वाइज यहाँ पे आप फिल्टर कर सकते हैं। देखो, प्रेफरेंस भरने से पहले आपको यह पता होना चाहिए कि किस पैरामीटर पे हम अपने प्रेफरेंस को बनाएंगे, क्या हमारा बेसिस होना चाहिए। सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट स्टेप आपके लिए यहां पर यही होगा। तो यहां पर ध्यान से सुनिए, सबसे पहला काम आपको क्या करना है, तो पहले अपना एक पैरामीटर, अपना एक बेस डिसाइड करेंगे। अब सर ये पैरामीटर आप बता देते तो ज्यादा अच्छा रहेगा। अब सुनिए मेरे हिसाब से क्या पैरामीटर आपके होने चाहिए। सबसे पहले मैं ये कहूंगा कि आपके कोर्स का पैरामीटर बनना चाहिए। यहां पे कोर्स का पैरामीटर बनने का क्या मतलब हो गया सर? सबसे पहले मोटा मोटा, अगर मैं साइंस का स्टूडेंट हूं तो मेरे पास ऑप्शन है, मैं बीए भी कर सकता हूं, बीकॉम भी कर सकता हूं और मैं बीएससी भी कर सकता हूं। तो पहले तो यही प्रायोरिटी बना लेनी है कि हमको बीएससी करना है, बीकॉम करना है, बीए करना है, खिचड़ी नहीं पकाना है। दोनों में, तीनों में से आपको ऑर्डर सेट करना पड़ेगा। अब मान लीजिए कि मैं बीएससी का हूं तो मैंने, अब बीए वालों के लिए नहीं है, बीए वालों के लिए सिर्फ बीए ही होगा, ठीक है। तो मान लीजिए मैंने डिसाइड कर लिया कि नहीं, मैं पहले मैं बीएससी भरूंगा, देन मैं यहां पे बीकॉम का भरूंगा एंड देन मैं यहां बीए का भरूंगा। ये आपका अपने हिसाब से होगा। तो सबसे पहला पैरामीटर होगा कोर्स। अब कोर्स के अंदर जाएगा आपका सब, सब कोर्स। मान लीजिए यहां पे सब कोर्स का क्या मतलब हुआ, अब जैसे मेरी पहली प्रायोरिटी हो गई बीएससी। अब बीएससी में एक बीएससी थोड़ा ना है, बीएससी में कई सारे हैं भाई। बीएससी ऑनर्स मैथ्स करना है, बीएससी ऑनर्स फिजिक्स करना है, बीएससी ऑनर्स बायोलॉजी करना है, बॉटनी करना है, जूलॉजी करना है, कि आपको कंप्यूटर साइंस करना है, स्टैटिस्टिक्स करना है, ढेर सारे ऑप्शंस हैं। तो आपको फिर उसमें प्रायोरिटी बनानी पड़ेगी कि उसमें मेरी क्या प्रायोरिटी होगी। अगर आप बीए, इसी तरीके से अगर आप बीए के हो तो बीए ऑनर्स करना है, ये बात तो क्लियर हो गया, लेकिन BA honours history, political science, sociology, economics, psychology क्या करना है आपको, तो वो ऑर्डर तो आपको बनाना पड़ेगा। तो पहले सब कोर्स का ऑर्डर यहां पे बना लीजिए। जैसे कि मैंने मान लीजिए बना लिया कि बीएससी ऑनर्स केमिस्ट्री को मैं पहली प्रायोरिटी दूंगा एंड देन इसी तरीके से यहां पर बीएससी ऑनर्स फिजिक्स मैथ्स को प्रायोरिटी दूंगा। अब ये आप अभी अभी आप बेसिक आइडिया बना रहे हो, अभी प्रेफरेंस फॉर्म नहीं भर रहा है। अब प्रेफरेंस फॉर्म कैसे भरेगा? मैंने ये डिसाइड कर लिया कि मैं बीएससी करूंगा, बीएससी में बीएससी ऑनर्स केमिस्ट्री मेरी पहली प्रायोरिटी होगी। जो आपकी प्रायोरिटी वो आप रखो आराम से, ठीक। अब बीएससी ऑनर्स केमिस्ट्री हमारे पास कितने कॉलेजेस में अवेलेबल है, अब यहां से बात आएगी कॉलेजेस की, ठीक है। तो हमने देखा कि हमारे पास टोटल 20 कॉलेज हैं बीएससी ऑनर्स केमिस्ट्री के। तो हम क्या करेंगे, अब इन बीसों को रैंक करेंगे कि इन 20 में हमको सबसे पहला कॉलेज कौन सा चाहिए। तो अब आपकी जाके फाइनल यहां पर प्रेफरेंस लिस्ट बनेगी कि बीएससी ऑनर्स केमिस्ट्री BSc honours chemistry college कौन सा हुआ हमारा, तो हम यहां पर पहले अपना पहला कॉलेज, फिर यहां पे दूसरा कॉलेज, फिर यहां पे तीसरा कॉलेज, इस तरीके से हम रैंक करते करते अपने 20 कॉलेज पूरे भर देंगे। तो ये होगा आपका तरीका प्रेफरेंस भरने का, ये एक पैरामीटर हुआ। दूसरा पैरामीटर ये भी हो सकता है, कई लोगों के लिए इंपॉर्टेंट होता है कॉलेज, ना कि कोर्स। मतलब कोर्स में बीएससी कोर्स सेलेक्ट कर ले, ये तो करना ही करना, ये तो मैंडेटरी स्टेप है। इसके बाद उन्होंने ये नहीं सेलेक्ट किया है कि उनको केमिस्ट्री करना, फिजिक्स करना, मैथ्स करना, उनको है कि हमको जो मिलेगा हम कोर्स कर लेंगे, लेकिन हमको कॉलेज प्रेफरेंस चाहिए। तो आप, आपको एक सब कोर्स तो लेना ही है, लेकिन आप क्या करोगे अगर कॉलेज की प्रेफरेंस बनाते हो कि जैसे मुझको तो हिंदू कॉलेज ही चाहिए, तो हिंदू कॉलेज के जितने भी प्रोग्राम्स हैं, अब वहां पर बीएससी ऑनर्स फिजिक्स है तो BSc honours physics Hindu college, BSc honours chemistry Hindu college, तो आप पहले कॉलेज भर दोगे, कॉलेज के साथ ही उनके सारे प्रोग्राम्स को भर दोगे आप। ये भी आप एक तरीका अपना सकते हैं, ठीक है। लेकिन मेरे हिसाब से ये सूटेबल तरीका आपका नहीं होगा। कॉलेज की प्रेफरेंस आपको वैसे भी देने को मिल रही है, तो पहले अपने कोर्स की प्रेफरेंस बना लीजिए, वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि फाइनली ये मैटर करेगा, ठीक है, क्योंकि आगे आपके कैरियर को ये सब्जेक्ट प्रोसीड कराएगा, ना कि कॉलेज प्रोसीड कराएगा। तो कॉलेज में भी आप प्रायोरिटी दे ले जाओगे, बहुत आराम दे ले जाओगे, भाई अगर मुझको बीएससी ऑनर्स केमिस्ट्री ही करना है, ठीक, अब बीएससी ऑनर्स केमिस्ट्री करना है तो हम यहाँ पे कॉलेज की रैंकिंग दे तो दे रहे हैं, हमको अगर हिंदू ही चाहिए तो हम पहले नंबर पे हिंदू कॉलेज भर देंगे, BSc honours chemistry Hindu college, इस तरीके से कर देंगे। फिर बीएससी ऑनर्स केमिस्ट्री आपका हम रामजस कॉलेज, मतलब जो भी कॉलेज होंगे उनको हम भरते चले जाएंगे यहाँ पे। ये, ये एक तरीका आपके लिए होगा। दो तरीके बनेंगे आपके, या तो आप यहाँ पे कोर्स और फिर कॉलेज की रैंक करो, या आप पहले कॉलेज को अगर पकड़ रहे हो कि हमें हिंदू कॉलेज ही भरना है तो हिंदू कॉलेज लेके और फिर आप अपने प्रोग्राम्स को भरते चले जाइए। Hindu college BSc honours chemistry, Hindu college BSc honours physics, Hindu college BSc honours math, इस तरीके से भरते चले जाइए। मैं पहले बता दे रहा हूं कि मैं एक जनरल एग्जांपल ले रहा हूं, ये मत समझ लीजिए कि हिंदू कॉलेज की केमिस्ट्री को भरना है, ये नहीं है। यही हम लोग बात करेंगे अलग-अलग सेपरेट वीडियोस में, साइंस का अलग वीडियो, आर्ट्स का अलग, कॉमर्स का अलग, जिसमें हम आपको दिखाएंगे कि अगर आप इस पैरामीटर पर भरते हो तो इस तरीके से भरना, इस पैरामीटर भरते हैं तो इस पर, इस तरीके से भरिएगा, ठीक है। तो ये रहा पहली बात। तो आप इस पैरामीटर के इर्द गिर्द सोचना शुरू करिए, अपना कोर्स डिसाइड करिए, फिर उसमें सब कोर्स डिसाइड करिए कि करना क्या है आपको, और फिर उसके अंडर में जितने भी कॉलेजेस हैं उनकी आप एक रैंकिंग करिए। ये चीज हम आपको करके भी देंगे, लेकिन आप इस पैरामीटर के इर्द गिर्द सोचना शुरू कर दीजिए। अब देखिए यहाँ पे पैरा, यहाँ पे फिल्टर लगा के बड़ा आसान हो जाएगा। जैसे मान लीजिए इस बच्चे ने सोच लिया, इसके, इसके पास बी और बी कॉम का ऑप्शन है, लेकिन इसने सोच लिया नहीं मैं तो बी कॉम ही करूंगा, तो बी कॉम ऑनर्स जैसे ही आप यहां पे सेलेक्ट करोगे, देखो यहां पे बी कॉम ऑनर्स के टोटल 40 प्रेफरेंस है, मतलब बी कॉम ऑनर्स करने के आपके टोटल 40 कॉलेजेस अवेलेबल हैं। अब आप इन्हीं 40 कॉलेजों की एक प्रेफरेंस बना लीजिए कि पहले नंबर पे कौन होगा, दूसरे नंबर पे कौन होगा। आपको नॉर्थ कैंपस के कॉलेज को ऊपर रखने हैं, फिर साउथ के रखने हैं, इस तरीके से जो भी है वो रैंकिंग हम लोग एक तरीके से आपको देंगे, समझाएंगे किस बेस पे वो रैंक हमने बनाया है, वो भी मैं आपको बताएंगे। लेकिन आपको लगेगा तो उसको करिएगा, नहीं तो कोई दिक्कत नहीं है। अब यहां पर क्या होगा, आपको इस तरीके से आगे, अब यहां पर आपको जो भी करना, जैसे ये सबको पता होगा कि आपके आ, कॉमर्स में बात करें तो एसआरसीसी जो है आपका वो नंबर वन कॉलेज है, तो हर कोई एसआरसीसी को नंबर वन पे ही रखना चाहेगा, ठीक है। अब देखिए इसको क्या करेंगे, इसको हम करेंगे ऐड टू टॉप, ये हमारा आ गया प्रेफरेंस नंबर वन पे आ गया। अब यहां पर आप चाहो तो कभी भी किसी भी प्रेफरेंस को चेंज भी कर सकते हो, क्योंकि यहां पर ऐड टू प्रेफरेंस नंबर भी आ रहा है। जैसे मान लीजिए हमने ये कर दिया कि ऐड टू प्रेफरेंस नंबर टू, तो यहां पे ये आपका दूसरे पे चला जाएगा। फिर किसी को भी अप या डाउन भी कर सकते हैं, किसी पर्टिकुलर प्रेफरेंस नंबर पे मूव भी कर सकते हैं, तो कोई दिक्कत नहीं। जैसे कि मान लीजिए सपोज करिए मैं यहां पर ऐसे ही भर देता हूं, ठीक है। अब जैसे कि मान लीजिए यहां पर प्रेफरेंस नंबर मैंने इसको डाल दिया, हाँ तीन पे डाल दिया, ठीक है। ये देखिए अब तीन, ये चार, ये पांच पे चला गया, ठीक है। अब मान लीजिए इसको मैंने डाल दिया ऐसे ही यहाँ पे, इसको मान लीजिए मैंने डाल दिया छः पे, ठीक है। अब इसको मान लीजिए ऐड टू बॉटम करते हैं। अब देखिए यहाँ पे मैंने क्या किया, अल्टीमेटली मेरे टोटल आठ प्रेफरेंसेस भर चुके हैं। इसी तरीके से आप 40 प्रेफरेंस भर दोगे। अब यहाँ पे आपको लग रहा है यार नहीं, ये जो श्री श्यामलाल कॉलेज पहले कैसे आ गया, इसको दूसरे पे करना है, श्री राम कॉलेज ऑफ कॉमर्स को वन पे करना है, तो move to preference number two इसको कर दो यहाँ पे, ठीक है। तो ये दूसरे पे चला जाएगा, श्री राम कॉलेज ऑफ कॉमर्स पहले पे आ जाएगा। और यहाँ पर वैसे भी कर सकते हो, इसको डाउन करना है डाउन करते चले जाइए, और डाउन करना और डाउन कर दीजिए, एकदम नीचे ले जाना नहीं एकदम नीचे ले चले जाइए, अप करना है तो इसको अप करना है तो अप करते चले जाइए, यहाँ से अप हुआ अप हुआ, एकदम पहले नंबर पर आ गया। तो जैसा चाहोगे यहाँ पे बड़ा आसान है, किसी को रिमूव करना आप रिमूव कर सकते हैं। तो ये तो भरने का तरीका हुआ, लेकिन यहाँ पर जो मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज है, ये तो बड़ा आसान है, तो हर कोई जानेगा। यहाँ पर सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट स्टेप जो है वो है पैरामीटर को डिसाइड करना और उसके इर्द गिर्द सोचना, ठीक है। तो अब हम लोग यहाँ पर अगली वीडियो में मिलेंगे जिसमें मैं आपको डिटेल में इस प्रोसेस को समझाऊंगा अलग-अलग कोर्स के लिए, ठीक है। बीए की अलग बात होंगी, बीएससी की अलग बात होगी और आपके कॉमर्स की बात अलग होगी, ठीक। चलो तो आज के वीडियो में बस इतना ही, और आपको जो भी कंफ्यूजन हो उनको पूछिएगा। बाकी प्रेफरेंस अभी जल्दीबाजी नहीं करना है, कई बार वीडियोस को देख के एनालाइज करके समझ लीजिए, सेटिस्फाई हो जाइए, उसके बाद ही अपने प्रेफरेंसेस को भरिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का।